हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आई। क्वेश्चन क्या बोला, फाइंड बेस बी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इक्वेशन क्या दिया, थ्री लॉग और ब्रैकेट के अंदर दिया root x log x equal to fifty six, और यहाँ पे दिया लॉग लॉग और यहाँ पे लॉग, यहाँ पे बेस दिया ये है log x of base x equal to fifty four. ठीक है, तो यहाँ पर दो इक्वेशन है, एक आपका ये है और एक ये है, ये logarithmic इक्वेशन है। हमें यहाँ पर इसी लॉग का यहाँ बेस बताना है। तो यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशन, एक क्या है ये है three log root x log x equal to fifty six. ठीक है, तो पहले इस इक्वेशन को थोड़ा सॉल्व कर ले। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, ये थ्री है, ठीक है, यहाँ पे इंटू है, ठीक है। अच्छा, अब इस पर ध्यान दीजिए, केवल इस पर, ठीक है, ये लॉग है, लॉग के बाद ये ब्रैकेट में लगा हुआ है, ठीक है ना, केवल इस पर ध्यान दीजिएगा, ये थ्री को छोड़ दीजिए, ये इस पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस रूट एक्स को आप ए मान लीजिए, कैपिटल ए, और इस लॉग एक्स को आप कैपिटल बी मान लीजिए। तो यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो पोर्शन है ये क्या हो जाएगा, लॉग ए, और क्योंकि इनके बीच में क्या इंटू का साइन है तो लॉग ए इंटू बी के फॉर्म में हुआ कि नहीं हुआ ना, ये इतना पोर्शन, ठीक है। रूट एक्स को आप ए मानिए और लॉग एक्स को बी, तो लॉग ए इंटू बी के फॉर्म में हो गया, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है हम सभी जानते हैं, log a plus log b होता है। तो ये फॉर्मूला लगा दीजिए, तो ये थ्री है, अब यहाँ पे ये ब्रैकेट लगाइए, तो फॉर्मूला क्या है, लॉग ए, तो लॉग ए हमने यहाँ पर क्या माना, ये रूट एक्स को ये कर दिया, ये लॉग ए हो गया प्लस ये क्या आपका लॉग बी, तो लॉग बी हमारा क्या है, बी हमारा देखिए लॉग एक्स है, तो लॉग एक्स है तो ऐसे ब्रैकेट में लिखिए, bracket close equal to fifty six. यहाँ हमने फॉर्मूला लगा दिया, तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए। अब ये जो ये दूसरा वाला इक्वेशन है इस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। यहाँ पर ये क्या दिया, मैं यहाँ पे सॉल्व कर दूं, जैसे कि ये क्या लॉग है, इसको लॉग लिखिए और इसका बेस क्या दिया है, ये लॉग एक्स है, और यहाँ पे आर्गुमेंट क्या दिया, एक्स इक्वल टू फिफ्टी फोर। अब देखिए इसको भी मैं कैसे समझाती हूँ आपको। आप इसको मान लीजिए स्मॉल बी और इस एक्स को मान लीजिए स्मॉल ए, तो यहाँ पर ये बिल्कुल log base b of a के फॉर्म में है कि नहीं। यहाँ पे मैं इसको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे ये बी बी लिखा है यहाँ पर, ठीक है ना, ये हो गया इक्वल टू, तो इसका फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, ये क्या होता है, अगर log log base b of a है तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, log a upon log b, ये फॉर्मूला है। तो हम यहाँ पर ये जो हमारा एल एच एस है, एल एच एस पर ध्यान दीजिएगा, एल एच एस को हम ये वाला फॉर्मूले में अगर सेट कर दे तो ये क्या लॉग ए, तो देखिए यहाँ मैं इसको थोड़ा सा और अच्छे से कर दूँ, यहाँ पर ये मैं इसको यहाँ पे लिखती हूँ, ये इक्वेशन फर्स्ट है, ठीक है। तो देखिए ये क्या लॉग ए, तो पहले लॉग लिखिए, अच्छा ए क्या है, ए हमारा देखिए एक्स है, लिख दिया, अपॉन फिर क्या लॉग बी, तो लॉग लिखिए और बी हमारा क्या है, बी देखिए हमारा ये है लॉग एक्स है, ये ब्रैकेट में लिख दीजिए इक्वल टू क्या है फिफ्टी फोर। ये हो गया, दोनों इक्वेशन में हमने फॉर्मूला लगा दिया, तो ये आया हमारे पास। अब देखिए इसके आगे क्या करेंगे, अब इन दोनों इक्वेशन पर जरा ध्यान दीजिए, ठीक है। मैं इन दोनों इक्वेशन को एक साथ लेती हूँ, ये क्या थ्री है, ये ब्रैकेट लगाइए, ये है लॉग। अच्छा एक चीज और करना है यहाँ पर इस इक्वेशन में, ये जो रूट एक्स है इसको हम एक्स का पावर वन अपॉइंट टू लिख सकते हैं कि नहीं, भाई रूट हटा देंगे तो ऊपर पावर वन अपॉइंट टू लगा सकते हैं, प्लस लॉग, और ये क्या है Log x bracket close equal to fifty six, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर ले, थ्री लिखिए। अच्छा यहाँ पर देखिए, यहाँ फॉर्मूला लगेगा कौन सा, लॉग ए का पावर एक्स का। देखिए यहाँ पर ए पर पावर क्या एक्स है, तो ये बस पावर एक्स यहाँ आ जाएगा, एक्स और ये क्या है लॉग ए, लिख दिया। यहाँ पर भी देखिए लॉग ये है, ये जो पावर है ना, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो ये पावर इधर आ जाएगा। तो भैया ब्रैकेट लगाइए, पावर यहाँ आ गया वन अपॉइंट टू, ये क्या है लॉग एक्स लिख दिया यहाँ पर, प्लस ये क्या है लॉग और ये है log x bracket close equal to fifty six. तो ये हमारा क्या है इक्वेशन फर्स्ट है, और अभी ये जो ये इसको ये हमारा इक्वेशन सेकंड है। दो इक्वेशन दिए थे ना क्वेश्चन में, तो दोनों इक्वेशन फॉर्मूला लगा दिया है। देखिए ये वाला इक्वेशन नीचे लिखिए, log x upon log, page थोड़ा ऊपर करें, लॉग और ये क्या है लॉग एक्स इक्वल टू क्या है फिफ्टी फोर। ये हमारा है सेकंड इक्वेशन। अब दोनों इक्वेशन में ध्यान दीजिए, दो चीज कॉमन है। लॉग देखिए दूसरे कलर से बताऊं, लॉग एक्स यहाँ भी है, लॉग एक्स यहाँ पर भी है, ये लॉग लॉग एक्स ये भी यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। तो आप इसको एज्यूम करके कुछ मान लीजिए तो ये इक्वेशन थोड़ी सी इजी हो जाएगी, अदरवाइज आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे क्या करेंगे, लेट यहाँ पर हम क्या करेंगे u equal to log x और इसको मान लेंगे v को लॉग लॉग एक्स। तो इक्वेशन देखिए क्या हो जाएगी, ये हमने मान लिया ना, थोड़ा सा पेज ऊपर करते हैं, ये पेज ऊपर किया तो देखिए अब क्या हो जाएगा। इक्वेशन फर्स्ट पर ध्यान दीजिएगा, ये है ना इक्वेशन फर्स्ट, थ्री लिखिए, अच्छा ये सॉरी ये है, ये है मतलब ये वन पॉइंट टू पावर यहाँ लगा देते हैं, तो ये सिम, ये थोड़ा सा और ये वाला इक्वेशन हमारा है मेन, मेन हमारा ये है, ठीक है ना, ये वाला है। देखिए थ्री है, ये क्या वन अपॉइंट टू, अच्छा इस लॉग एक्स को क्या माना you plus इस पूरे को क्या माना v, bracket close equal to fifty six. और थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर ले, थ्री है ब्रैकेट खोलिए तो थ्री इससे इंटू होगा, तो three into one upon two u plus three किससे इंटू होगा वी से, three v equal to fifty six, ठीक है। तो अब देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three upon two u plus और ये क्या है three v equal to fifty six. ये है, ये हमारा क्या इक्वेशन फर्स्ट ही है, ठीक है। अच्छा अब ये देखिए सेकंड इक्वेशन में ध्यान दीजिए, ये इस लॉग एक्स को क्या माना है यू, यहाँ यू लिखिए अपॉन, ये अपॉन है, लॉग लॉग एक्स को क्या माना वी, तो u upon v equal to ये क्या है फिफ्टी फोर है, लिख दिया। और हम क्या कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो v किससे इंटू हो जाएगा, तो u क्या हो जाएगा फिफ्टी फोर वी। ये आया सेकंड इक्वेशन से, ये हमारा सेकंड इक्वेशन तो है ना। सेकंड इक्वेशन से हम क्या निकाले u equal to fifty four v. अब इस u equal to fifty four v जो है ना, ये हमारा सेकंड ही इक्वेशन है। तो अब हम क्या करेंगे, put the value of u in equation first, equation first में डाल दीजिए। देखिए क्या है, थ्री अपॉन टू, ये u है, इनके बीच में इंटू का साइन है, u की वैल्यू क्या आई है, फिफ्टी फोर वी प्लस ये क्या है, थ्री वी या या अब देखिए यहाँ पर ये टू से कैंसिल हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, थ्री और ट्वेंटी सेवन इंटू का ये थ्री सेवन जा twenty one, eighty one v plus three v equal to fifty six, इसको ऐड करेंगे तो eighty four v equal to fifty six, तो वी की वैल्यू क्या होगी, ये एट्टी फोर इंटू में है, इधर चला जाएगा डिवाइड में, fifty six upon eighty four. तो देखिए ये सेवन से जाएगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर से जाएगा फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो वी की वैल्यू आ रही है टू अपॉन थ्री। अच्छा यू की वैल्यू क्या है, यू क्या दिया हुआ है, फिफ्टी फोर वी है, तो फिफ्टी फोर इंटू वी की वैल्यू कितनी है, टू अपॉन थ्री, यहाँ पे लिख दीजिए, यहाँ इंटू साइन इनके बीच में। तो देखिए ये थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तो एटीन और टू क्या हो जाएगा, ये एटीन और टू क्या हो जाएगा, टू एटीन टू जा थर्टी सिक्स। तो यू और वी की वैल्यू आ गई, ठीक है। अच्छा अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमें बेस निकालना है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिए, हमारा यू कितना आया है, यू आया थर्टी सिक्स, वी आया है टू अपॉन थ्री। अच्छा हमने क्या माना था, लेट यू, देखिए यू क्या माना था, लॉग एक्स, और वी हमने क्या माना था, लॉग लॉग एक्स। तो वी देखिए लॉग लिखिए, अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, वी क्या, वी को क्या माना था, लॉग, और ये ब्रैकेट में क्या लॉग एक्स, तो वी हमने इसको माना था। अच्छा ये जो ब्रैकेट के अंदर लॉग एक्स है ना, यहाँ ध्यान दीजिए ये लॉग एक्स, अगर इस लॉग एक्स की जगह हम यू लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि लॉग, लॉग एक्स को क्या माना, यू माना ना, तो इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, इसके जगह यू लिख देंगे, यू लिख दिया, लिख दिया। अच्छा अब देखिए वी की वैल्यू कितनी है, टू अपॉन थ्री, तो यहाँ पे रखिए two upon three equal to log, और यहाँ पे यू की वैल्यू क्या है, थर्टी सिक्स। तो ये आया हमारे पास। अब हमको क्या निकालना है कि क्या है बेस, हर logarithmic इक्वेशन का बेस होता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे बेस निकालेंगे, देखिए क्या निकालेंगे, ये क्या है लॉग, इसको ऐसे लिख लीजिए log thirty six equal to two upon three. अब हम बेस निकालेंगे फाइनली। शुरू में अगर हम बेस निकालते तो मुश्किल हो जाता, अगर हम मान लीजिए बेस को बी मान, बे, बेस को क्या माना गया इक्वेशन में बता दिया बेस बी निकालना, तो अगर हम वहां पे नोटेशन बी लगा के सॉल्व करते तो नहीं हो पाता। अब ये लास्ट में जो हमारे पास आया है ना, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये लॉग लिखिए, ठीक है। अच्छा यहाँ पर अब हम यहाँ बेस लगाएंगे, और ये क्या है आपका थर्टी सिक्स है ना, thirty six equal to twenty three. अब लगा सकते ना भाई, भाई बेस सभी का होता है ना। तो फाइनली ये इक्वेशन आया हमारे पास। तो अब इस इक्वेशन के बाद अब हम बेस निकाल सकते हैं इजी वे में। अब कैसे निकालेंगे, देखिए इस यहाँ पे फॉर्मूला लगाइए, कौन सा, देखिए आपने ये पढ़ा होगा कि अगर, अगर ये, अगर ये आपने पढ़ा होगा कि log base b of a equal to अगर x है, इस तरीके से अगर कहीं दिया है इस तरीके से, तो देखिए ये क्या होता है यहाँ पर, ये जो a है ना, ये a यहाँ पे लिखिए, और ये जो बेस b है ना, इधर आके इसमें ये, ये पावर बन जाएगा x, और ये बेस इस पे b पर, ये b लग जाएगा यहाँ पर, b का पावर x, ये फॉर्मूला लगेगा, ये, ये वाला फॉर्मूला।
तो इस फॉर्मूले के हिसाब से क्या हो जाएगा, पेज ऊपर करूं अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है, देखिए क्या कैसे समझेंगे आप। इस थर्टी सिक्स को ना आप ए मान लीजिए और इस टू अपॉन थ्री को आप एक्स मान लीजिए। देखिए ये बिल्कुल इसमें सेट है ना, इसमें इसमें तो देखिए फॉर्मूला क्या है, ए, ए हमारा क्या है, पर थर्टी सिक्स है, इक्वल टू बी, बी हमारा बेस ही है, बी तो हमारा बेस ही है ना, बी का पावर एक्स, एक्स क्या है हमारा टू अपॉन थ्री, ये आया, ठीक है। तो फाइनली क्या आ रहा है, बी का power two upon three equal to thirty six. हमें केवल बेस बी चाहिए, तो इसको इक्वेशन मान लीजिए कैपिटल ए। तो कैसे होगा, अगर हम मल्टीप्लाई, नहीं sorry, taking power, taking power of three upon two on both side in equation A, या तो फिर डायरेक्ट अगर ये टू अपॉन थ्री इधर लेकर आ जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, इस पर पावर लग जाएगा ना। ये देखिए पे-, पेज ऊपर करती हूँ मैं, ये देखिए क्या हो जाएगा, दे-, देखिए यहाँ पर ये क्या करेंगे हम, यहाँ पर रूट है ना, हाँ यस, यह है हमारे पास, ठीक है। हमने क्या करना है कि थ्री अपॉन टू का पावर, ये थ्री अपॉन टू, ये देखिए, देखिए हमें बेस बी चाहिए ना, तो ये बेस बी इसकी वैल्यू चाहिए, तो ये टू अपॉन थ्री पावर हटाना पड़ेगा ना। तो टू अपॉन थ्री जो पावर लगाई कैसे हटेगा, अगर हम इसमें थ्री अपॉन टू इंटू कर दे तो ये three three cancel, two two cancel, तो केवल बी बचेगा ना, इसलिए हम पावर क्या लगाएंगे थ्री अपॉन टू दोनों साइड। तो पहले लिख लीजिए आप इक्वेशन ए, इक्वेशन ए क्या है, बी का power two upon three equal to क्या है थर्टी सिक्स। अब हम पावर लगाएंगे किसका, थ्री अपॉन टू का, दोनों साइड, यही ना करना है हमें, दोनों साइड लगा दिया। तो देखिए ये क्या हो जाएगा बी, अच्छा ये भी पावर है, ये भी पावर है। आपने पढ़ा होगा कि अगर x का पावर m है, होल ब्रैकेट पावर n है, तो ये बराबर होता है x, और ये दोनों पावर इंटू हो जाते हैं, तो ये दोनों इंटू हो जाएंगे, क्या इंटू हो जाएंगे, two upon three into three upon two, ठीक है, ये इंटू हो गए। तो ये देखिए ये थर्टी सिक्स है, थर्ट, ये इस थर्टी सिक्स को हम, इस थर्टी सिक्स को हम लिख सकते हैं सिक्स का स्क्वायर इस थर्टी सिक्स की जगह। अब इस पर पावर थ्री अपॉन टू तो लगा हुआ है, ठीक है। ये देखिए क्या हो जाएगा, ये सब कैंसिल, तो p का पावर क्या आ रहा है वन आ जाएगा, ये पूरा कैंसिल हो गया वन, तो b का पावर वन b ही होगा, तो b ही लिखने दीजिए इसको यहाँ पर, इसको मैं थोड़ा सा ये हटा दूं, क्या है b लिखिए, एक मिनट, b इक्वल टू, अच्छा ये देखिए यहाँ पर ये सिक्स लिखिए, ये भी पावर है, यही वाला फॉर्मूला यूज होगा, दोनों पावर इंटू हो जाएगा टू और three upon two, two two cancel, तो क्या आ रहा है सिक्स का पावर थ्री, तो बेस क्या हो जाएगा, इसको इंटू कीजिए, सिक्स से थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स सिक्स जा टू हंड्रेड सिक्सटीन, तो ये है बेस आंसर हमारा, ये है, ठीक है, ये हमारा आंसर है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा।